नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो आज की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है कि हिमाचल प्रदेश में एक दिन में जो है छः सौ सत्ताईस नए कोरोना पॉजिटिव मरीज जो है आए हैं और कोरोना से बारह लोगों की एक दिन में मौत हुई है। तो कहाँ से कितने केस आए हैं और कहाँ से किन लोगों की मौत हुई है, इनकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आप कि 12 पॉजिटिव मरीजों ने तोड़ा दम, 623 नए मामले जो हैं एक दिन में आए हैं। तो हिमाचल प्रदेश में मंगलवार को 12 और कोरोना पॉजिटिव मरीजों की मौत हो गई। नेरचौक मेडिकल कॉलेज में चार कोरोना पॉजिटिव मरीजों की मौत हुई है। बाला निवासी पचहत्तर वर्षीय, मंडी सदर के टारना निवासी सत्तर वर्षीय बुजुर्ग, बला के चंडियाल निवासी बावन वर्षीय व्यक्ति और बिलासपुर के कोठी मराना के इकहत्तर वर्षीय बुजुर्ग की मौत हो गई है। मेडिकल कॉलेज नेरचौक के एम्स एम्स डॉक्टर जीवानंद चौहान ने इसकी पुष्टि की है। सरकाघाट और कुल्लू से दो कोरोना संदिग्धों की भी कॉलेज में मौत हुई है। इनके कोविड सैंपल की रिपोर्ट का इंतजार है। टांडा मेडिकल कॉलेज में चंबा की सुरदा निवासी सतासठ वर्षीय संक्रमित बुजुर्ग महिला, पालमपुर क्षेत्र के अस्सी वर्षीय बुजुर्ग और ज्वालामुखी कांगड़ा के सतासी वर्षीय बुजुर्ग ने भी दम तोड़ दिया। सुजानपुर निवासी बासठ वर्षीय संक्रमित व्यक्ति ने देर रात मेडिकल कॉलेज हमीरपुर में दम तोड़ा। चंबा के नरवाड़ी समोट में उनचास वर्षीय कोरोना संक्रमित व्यक्ति की मौत हो गई। इसके अलावा समोट क्षेत्र से ही तिरसठ वर्षीय व्यक्ति सॉरी संक्रमित महिला ने भी दम तोड़ दिया। शिमला में बावन वर्षीय पुरुष और अट्ठावन वर्षीय संक्रमित महिला की मौत हो गई। वहीं प्रदेश में मंगलवार को जो है 623 नए मामले आए हैं, जिसमें शिमला में 206, मंडी में 103, कांगड़ा में तिरसठ, किन्नौर में उनसठ, सोलन में बतालीस, हमीरपुर में 20, चंबा में उनतीस, सिरमौर में चालीस, ऊना में उनतीस, बिलासपुर में सतारह, कुल्लू में तेरह और लाहौल स्पीति में जो है दो नए मामले आए हैं। इसके साथ ही प्रदेश में संक्रमितों का कुल आंकड़ा जो है छियालीस हज़ार दो सौ एक पहुँच गया है। सात हज़ार पाँच सौ सतहत्तर सक्रिय मामले पॉजिटिव मामले हैं और सैंतीस हज़ार आठ सौ सैंतीस मरीज ठीक हो चुके हैं। अब तक सात सौ तरतालीस से ज़्यादा पॉजिटिव मरीजों की जो है मौत हो चुकी है। तो दोस्तों, ये थी अभी की आज की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma और HP Notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।